हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र हिस्ट्री का डिस्कशन है और हम लोग आधुनिक भारतीय इतिहास को DISCUSS करें, जिसमें हमारा टॉपिक चल रहा है अन्य जन आंदोलन। इससे पहले वाले सेशन में प्रश्न संख्या 32 तक ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया था। आज का जो सेशन है 33 से स्टार्ट करेंगे। 33 नंबर प्रश्न है, छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? अगर बात करें तो छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह के नाम से कोई विद्रोह नहीं हुआ, फिर भी इस क्षेत्र में विद्रोहों की एक लंबी श्रृंखला है जिन्हें अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे चेरो विद्रोह, कोल विद्रोह। चेरो विद्रोह अठारह सौ ईस्वी में, कोल विद्रोह 1831 से 32 के बीच, संथाल विद्रोह 1855 से 56 में, मुंडा विद्रोह 1899 से 1900। यदि हो विद्रोह को लिया जाए जो कि समय 1820 से इक्कीस, तो विकल्प 20 सही हो सकता है। 34 किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया? किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ जो है विद्रोह किया? सही जवाब है बिहार, ऑप्शन ए। छोटा नागपुर की हो एवं मुंडा जनजातियों ने पुनः 1831 ईस्वी में ब्रिटिश सेनाओं को चुनौती दी। इस क्षेत्र में इस कारण जो है अठारह ईस्वी तक अशांति व्याप्त रही। छोटा नागपुर का क्षेत्र वर्ष 2000 में बिहार से अलग होकर झारखंड में शामिल है। 35 है, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो याद रखिएगा सही जवाब है सिद्धू कान्हू भैरव चांद, यानी ए और बी, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 1855-56 ईस्वी का संथाल विद्रोह एक प्रसिद्ध आदिवासी विद्रोह था, जिसमें मूलभूत आदिवासी आवेग और ब्रिटिश शासन के पूर्ण तिरस्कार जैसी भावनाएं देखने को मिलती है। इस विद्रोह के नेता सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव नामक चार भाई थे। 36 है, 1855 में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? 1855 में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो सही जवाब है सिद्धू और कान्हू, यानी ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए अगर बात करें तो 37 में जो प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से संथाल विद्रोह कब हुआ था, तो कमेंट करके बताना है सही जवाब क्या होगा ईमानदारी पूर्वक। संथाल विद्रोह कब हुआ था? 1855 से 56 के बीच। 38 है, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था?
याद रखिएगा सिद्धू और कान्हू, सिद्धू और कान्हू, डी ऑप्शन। 39 है, संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? याद रखिएगा सेम प्रश्न सेम जवाब, सिद्धो और कान्हू, बी ऑप्शन। 40 नंबर है, निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? अहोम, अहोम का संबंध 1815 से दिया गया जो कि सही सुमेलित नहीं है। अहोम विद्रोह का प्रारंभ गोमधर कुंवर के नेतृत्व में 1828 में हुआ, जिसका कारण बर्मा युद्ध के बाद कंपनी के द्वारा अहोम के अभिजात वर्ग को उनका क्षेत्र वापस नहीं करना था। विवश होकर कंपनी ने समझौता कर लिया और उत्तरी असम के प्रदेश महाराजा पुरंदर सिंह को दे दिया, दे दिए गए। 41 है, 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया? 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया? सही जवाब है मेजर बारो को, मेजर बरो। 1855 में संथालों ने भागलपुर क्षेत्र के भगनी डी तालुक में विद्रोह कर दिया था। इन्होंने एक साथ पुलिस और दिकुओं पर आक्रमण किए थे, जिनका नेतृत्व सीधो, कान्हू, चांद और भैरव नामक चार भाइयों ने किया था। संथाल विद्रोह को दबाने के लिए मेजर बरो के नेतृत्व में एक सेना भेजी गई, जिसे संथालों ने हरा दिया था और भागलपुर के कमिश्नर ब्राउन और मेजर जनरल लायर्ड ने क्रूरतापूर्वक जो है संथाल विद्रोह का दमन किया था। 42 है, 1855 के संथाल, जो है संथाल हुल के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? संथाल हुल के संदर्भ में जो है कुछ कथन है, चार कथन है, इनमें से कौन कौन सा कथन सही है? पहला है, भागलपुर के पास मेजर बरो संथालों से लड़ाई में हार गए। गोको गोडा का एक महत्वपूर्ण नेता था, गोको गोडा का महत्वपूर्ण नेता था और इस संदर्भ में महाजन दीनदयाल राय भी एक महत्वपूर्ण नाम है। यानी पहला, दूसरा, तीसरा, ये तीनों जो है मतलब कि आ, जो सही उत्तर है सी ऑप्शन में दिया गया, पहला, दूसरा, तीसरा। जुलाई 1855 में संथालों ने विद्रोह का बिगुल बजाया। कलकत्ता के मेजर बरो और पूर्णिया से सेना की एक टुकड़ी संथालों का दमन करने के लिए भेजी गई, जो भागलपुर के निकट पीर पैंती के मैदान में संथालों से संघर्ष में पराजित हो गई। बाद में विद्रोह का दमन कैप्टन अलेक्जेंडर ने किया। गोडा वर्तमान में झारखंड राज्य के अंतर्गत संथाल परगना में आता है। देखिए, गोको यहाँ का एक महत्वपूर्ण नेता था। महाजन दीनदयाल राय भी शोषणकर्ताओं में शामिल थे। गंगा घाटी क्षेत्र पर संथालों का वर्चस्व नहीं था। यह विद्रोह भागलपुर के बर्धमान यानी अधिक अगर बात करें तो आधुनिक यानी मॉडर्न वर्धमान तक फैल गया था। वर्धमान।
43 है, संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन के द्वारा कौन से उपाय किए गए? संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन के द्वारा कौन से उपाय किए गए? पहला, संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्रों का सृजन किया गया। दूसरा, किसी संथाल, किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैर कानूनी हो गए। यानी पहला दूसरा बिल्कुल सही है, यानी सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन। 1855-56 का जो समय है, संथाल विद्रोह बिहार और उड़ीसा का एक प्रसिद्ध आदिवासी ये आंदोलन का समय था। यह विद्रोह 1856 तक जारी रहा और अंग्रेज सरकार एक बड़ी सैन्य कार्रवाई के बाद इस विद्रोह को दबाने में सफल रही। अंग्रेज सरकार ने अलग संथाल परगना की मांग को मानकर क्षेत्र में शांति स्थापित की। इसके बाद 1855 ईस्वी में भागलपुर और बीरभूम का बंटवारा कर संथाल परगना जिला बनाया गया। साथ ही किसी संथाल आदिवासी का गैर संथाल को भूमि अंतरण गैर कानूनी हो गया। झारखंड में जमीन की खरीद फरोख्त के लिए जो है सीएनटी छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम, एसपीटीए संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम और शेड्यूल रेगुलेशन एक्ट प्रभावी है। 44 है, संथाल परगना क्षेत्र को अति प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? संथाल परगना क्षेत्र को अति प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? तो नरीखंड, ऑप्शन ए नरीखंड। संथाल परगना क्षेत्र को अति प्राचीन काल में नरीखंड कहा जाता था। भविष्य पुराण में भी इसका उल्लेख मिलता है। इसका अतिरिक्त बौद्ध साहित्य में इसे कजंगला भी कहा गया है। वर्तमान में यह झारखंड का हिस्सा है। 45 निम्न में से कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई? कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई? भील विद्रोह इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। भील विद्रोह भीलों की आदिम जाति पश्चिमी तट के खान देश में रहती थी। 1818 से 31 ईस्वी तक इन लोगों ने अपने नए स्वामी अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। कंपनी के अधिकारियों का कथन था कि इस विद्रोह को पेशवा बाजीराव द्वितीय और उसके प्रतिनिधि त्र्यंबकजी दांगलिया ने प्रोत्साहित किया था। वास्तव में कृषि से संबंधित कष्ट या नई सरकार का भय भी इस आंदोलन का कारण था। 1825 में सेवाराम के नेतृत्व में इन लोगों ने विद्रोह किया। ब्रिटिश सेना काफी प्रयास के बाद इस विद्रोह को कुचल सकी। कोल विद्रोह रांची, सिंहभूम, हजारीबाग, पल-, पलामऊ और मानभूम के पश्चिमी क्षेत्र में फैल गया। आगे बढ़ते हैं। रंपा विद्रोह आंध्र प्रदेश के गोदावरी जिले के उत्तर में स्थित रंपा पहाड़ी क्षेत्र में हुआ। आदिवासियों का यह विद्रोह साहूकारों के शोषण और वन कानून के विरुद्ध था। ठीक है, उस संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था। यह विद्रोह भागलपुर के राजमहल के बीच क्षेत्र में केंद्रित था।
46 मेवाड़, बांगड़ और पास के क्षेत्रों के भीलों में सामाजिक सुधार के लिए लसोड़िया आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? मेवाड़, बांगड़ और पास के क्षेत्रों के भीलों में सामाजिक सुधार के लिए लसोड़िया आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा, अगर बात करें 46 का सही ऑप्शन है गोविंद गिरी, यानी बी ऑप्शन। 19वीं सदी के उत्तरार्ध में सुरजी भगत एवं गोविंद गिरी नामक समाज सुधारकों ने राजस्थान की मेवाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, सिरोही, पाली इत्यादि रियासतों में बसी भील जनजाति में सामाजिक सुधारों के प्रयास किए। गोविंद गिरी ने भीलों को संगठित करने के उद्देश्य से अठारह सौ तिरासी में सभ्य सभा की स्थापना की थी। गोविंद गिरी को लसोड़िया आंदोलन का प्रवर्तक माना जाता है। 47 है, उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? सही जवाब है बिरसा मुंडा, डी ऑप्शन। मुंडा विद्रोह का नेता बिरसा मुंडा को धरती आबा या जगत पिता और इनके विद्रोह को उलगुलान यानी महाविद्रोह या महान हलचल के नाम से जाना गया है। यह विद्रोह इस अवधि का सबसे ज्यादा प्रसिद्ध आदिवासी विद्रोह था। मुंडों की पारंपरिक सामूहिक खेती वाली भूमि व्यवस्था खूंटकटी या मुंडारी के जमींदारी या व्यक्तिगत भूस्वामित्व वाली भूमि व्यवस्था में परिवर्तन के विरुद्ध मुंडा विद्रोह की शुरुआत हुई। तो मुंडों की पारंपरिक सामूहिक खेती वाली भूमि व्यवस्था खूंटकटी या मुंडारी के जमींदारों जमींदारी या व्यक्तिगत भूस्वामित्व वाली जो भूमि व्यवस्था था, इसमें परिवर्तन के विरुद्ध मुंडा विद्रोह की शुरुआत हुई। लेकिन कालांतर में बिरसा ने इसे धार्मिक राजनीतिक आंदोलन का रूप प्रदान किया। मुंडा आदिवासियों का विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ ईस्वी के बीच हुआ। अठारह सौ पंचानवे में बिरसा ने अपने आप को भगवान का दूत घोषित किया, हजारों मुंडाओं का नेता बन गया। उसने कहा कि दिकुओं से हमारी लड़ाई होगी, उनके खून से जमीन इस तरह लाल होगी जैसे लाल झंडा। अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में क्रिसमस के पूर्व संध्या पर बिरसा मुंडा ने जाति का शासन स्थापित करने के लिए विद्रोह का ऐलान किया। लगभग 6000 मुंडा तीर, तलवार और कुल्हाड़ी लेकर बिरसा के साथ हो लिए, लेकिन बिरसा को 3 मार्च 1900 को चक्रधरपुर में जो है जामकोपई जंगल में गिरफ्तार कर लिया गया। चक्रधरपुर के जो जामकोपई जंगल था, यहाँ पर इसे गिरफ्तार कर लिया गया और 9 जून 1900 को जेल में ही उनकी मृत्यु हो गई। विद्रोह कुचल दिया गया और बिरसा अमर हो गए।
नेक्स्ट हो अगर बात करें तो 48, भारत के इतिहास के संदर्भ में उलगुलान या महान उपद्रव निम्नलिखित में से किस घटना का विवरण था? भारत के इतिहास के संदर्भ में उलगुलान या महान उपद्रव निम्नलिखित में से किस घटना का विवरण था? तो 1899 से 1920 के बीच बिरसा मुंडा का जो विद्रोह था, यही इसका जो है मतलब इस घटना का या, या जो संबंध है 1899 से 1900 के बीच मुंडा विद्रोह का, बिरसा मुंडा का विद्रोह, ये उलगुलान या महान उपद्रव के रूप में मतलब कि जाना जाता है। 49 है, जिस आदिवासी नेता को जगत पिता या धरती आबा कहा जाता था वह कौन था? जिस आदिवासी नेता को जगत पिता या धरती आबा कहा जाता था, नाम याद रखिएगा बिरसा मुंडा, डी ऑप्शन। मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? आपको मालूम है, सही जवाब क्या होगा? सही जवाब है बिरसा मुंडा। सेम प्रश्न सेम जवाब। मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? बहुत बार पूछा गया, आप देख सकते हैं। मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो बिरसा मुंडा, बी ऑप्शन। 52 है, मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया कब? मुंडाओं ने कब विद्रोह खड़ा किया या विद्रोह कब किया? तो आपको याद होगा हम लोगों ने शुरू में ही DISCUSS किया था, जो मुंडा विद्रोह है ये कब हुआ था? तो 1899 से 1900 के बीच ये विद्रोह हुआ था। तो ऑप्शन में जो है डाउटफुल, जो ऑप्शन दिया गया डाउटफुल है, तो याद रखिएगा। बिरसा को सोते हुए कब पकड़ा गया था? बिरसा मुंडा को 3 मार्च 1900 को चक्रधरपुर के जामकोपाई जंगल में सोते समय जो है गिरफ्तार कर लिया गया था और 9 जून 1900 को जेल में ही रहस्यमय तरीके से इनकी मृत्यु हो गई। 54 है, बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे? बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे बताइए? तो सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब है इनमें से कोई नहीं, यानी डी ऑप्शन। 1899 से 1900 ईस्वी के बीच मुंडा आदिवासियों ने बिरसा मुंडा के नेतृत्व में विद्रोह किया। यह विद्रोह भूमि व्यवस्था में परिवर्तन और दिकुओं के विरुद्ध था। बिरसा मुंडा के द्वारा जाति का शासन स्थापित करने की बात कही गई। वे किसी राज विशेष की स्थापना के पक्षधर नहीं थे। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? कार्य क्षेत्र पूछा गया है तो बताइए।
याद रखिएगा रांची, बी ऑप्शन। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र रांची से लेकर भागलपुर तक था। बिरसा मुंडा का मुख्य उद्देश्य जनजातियों में समाज सुधार करना, इन्हें ब्रिटिश सत्ता से दूर रखना। बिरसा ने अनेक देवताओं यानी बोंगा की पूजा को छोड़कर अपने अनुयायियों से एक ईश्वर यानी सिंह बोंगा की पूजा करने का आह्वान किया। मुंडा विद्रोह को दबाने के लिए ब्रिटिश सरकार ने सैनिक शक्ति का प्रयोग किया। 56 है, जनजाति लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग किया था। जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग किया था ठक्कर बाबा ने, यानी बी ऑप्शन। ठक्कर बाबा ठक्कर बाबा ने जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग किया था। ये हरिजन सेवक संघ के महासचिव थे। 1933-34 के दौरान इन्होंने गांधी जी के साथ हरिजनों की दशा देखे जानने के लिए भारत का भ्रमण किया। ये सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के निष्ठावान सदस्य भी थे। इसके बाद 57 भारत में 19वीं शताब्दी के जनजातीय विद्रोह के लिए निम्नलिखित में से कौन से तत्व ने साझा कारण मुहैया किया? 19वीं शताब्दी के जनजातीय विद्रोह के निम्नलिखित में से कौन से तत्व ने साझा कारण मुहैया किया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा, सही जवाब है जनजातीय समुदायों की प्राचीन भूमि संबंधी व्यवस्था का संपूर्ण विदारण, यानी D option. A B C में दिए गए कारण जनजातीय विद्रोह के कारण थे, लेकिन मुख्य साझा कारण डी में दिया गया कारण था। 58 है, हौज विद्रोह हुआ किस दौरान, कब हुआ हौज विद्रोह? हौज विद्रोह 1820-21 के दौरान हुआ, 1820 और 21 के बीच। हौज विद्रोह 1820-21 के बीच हुआ, जिसका केंद्र बिहार का संथाल परगना था। 59 है, खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ? खैरवार आदिवासी आंदोलन, इसका सही जवाब हो जाएगा 59 का 1874, ऑप्शन ए। खैरवार आदिवासी आंदोलन भागीरथी मांझी के नेतृत्व में 1874 ईस्वी में हुआ था। प्रश्न संख्या 60 है, संभलपुर के अनेक ब्रिटिश विरोधी विद्रोहों का नेता निम्नलिखित में से कौन था? संभलपुर के अनेक ब्रिटिश विरोधी विद्रोहों का नेता निम्नलिखित में से कौन था? तो सुरेंद्र साई, बी ऑप्शन। संभलपुर की गद्दी के दावेदार सुरेंद्र साई ने यह ब्रिटिश विरोधी आंदोलन का नेतृत्व किया। अठारह ईस्वी में उसने आत्मसमर्पण कर दिया था।
61 है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और काल क्रमानुसार जो है व्यवस्थित कीजिए, काल क्रमानुसार। तो अगर बात करें तो सही ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी काल क्रमानुसार इसे व्यवस्थित कीजिएगा तो सबसे पहले संथाल विद्रोह, सिपाही विद्रोह, नील विद्रोह, दक्कन दंगे। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। संथाल विद्रोह 1855-56 के बीच, सिपाही विद्रोह अठारह में, नील विद्रोह अठारह से 60 के बीच और दक्कन दंगे 1875। 62 है 1875 के दक्कन के दंगों का तत्कालिक कारण क्या था? 1875 के दक्कन के दंगों का तत्कालिक कारण क्या था? तत्कालिक कारण सही जवाब है ऑप्शन ई। 1875 के दक्कन के दंगों का जो तत्कालिक कारण था, अकाल की छाया एवं महाजनों के द्वारा ऊंची ब्याज दर। ठीक है, ऊंची ब्याज दर और अकाल की छाया। 63 है अठारह के बाद निम्नलिखित लोकप्रिय आंदोलन हुए। सही उत्तर चुनिए जो लोकप्रिय अठारह के पश्चात, अच्छा पश्चात पूछा गया है, अठारह के पश्चात लोकप्रिय जो आंदोलन हुए कौन कौन से हुए? तो देखिए अगर बात करें तो सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, नील क्रांति, दक्कन कृषकों के दंगे और बिरसा मुंडा उठाव। दिए गए विकल्प में संथाल विद्रोह 1855-56 में, नील विद्रोह अठारह सौ साठ में, दक्कन कृषक दक्कन कृषकों के दंगे 1875 में, बिरसा मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के बीच। इसका अभिष्ट विकल्प बी होगा। प्रश्न संख्या 64 है, सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है, मिलान कीजिए। मोपला विद्रोह का संबंध है केरल से, पाबना विद्रोह बंगाल, एका आंदोलन अवध, बिरसा मुंडा विद्रोह बिहार, यानी ऑप्शन ए में सही मिलान दिया गया है। 1921 में मोपला विद्रोह मालाबार में, पाबना विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर अठारह सौ छिहत्तर के बीच पाबना बंगाल में, एका आंदोलन अवध में 1921 में और बिरसा मुंडा विद्रोह तत्कालीन बिहार में अठारह सौ निन्यानवे अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के बीच हुआ था। पैंसठ नंबर है 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था?
सही जवाब हो जाएगा केरल में, बी ऑप्शन। 66 है, सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है। अगर बात करें तो तेभागा आंदोलन का जो समय है 1946 से 47 के बीच, 1946 से 47। मोपला विद्रोह का जो समय है 1921 है। पाबना किसान विद्रोह, पाबना किसान विद्रोह का संबंध 1873 से 76 के बीच, 1873 से 76 नहीं दिया गया है। और बंगाल नील विद्रोह जो है अठारह उनसठ से 60 के बीच, ठीक है, ये वाला गलत है, यानी जो ऑप्शन होगा सही नहीं है। तेभागा आंदोलन 1946 से 47 के बीच, मोपला विद्रोह 1921 में, पाबना किसान विद्रोह 1873 से 76 के बीच, बंगाल नील नील विद्रोह अठारह से 60 के बीच। 67 में सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है। पाबना जो आंदोलन हुआ, पाबना विद्रोह 1873 से 85 के बीच। एक का आंदोलन, इसका जो सही वर्ष है 1922 है। संथाल विद्रोह 1855 से 56 के बीच और ताना भगत, ताना भगत आंदोलन 1914 में। सही ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन, बी ऑप्शन में सही मिलान दिया गया है। पाबना विद्रोह 1873 से 85 के बीच, एक का आंदोलन 1922 में, संथाल विद्रोह 1855 से 56, ताना भगत आंदोलन 1914 में। 1885 में बंगाल काश्तकारी अधिनियम के द्वारा कृषकों को भूमि पर जो है अधिकार स्पष्ट किया गया था, जो पाबना आंदोलन की मुख्य मांगे थी। इस आंदोलन की तीव्रता 1873 से 1876 के बीच थी। इसके बाद यह केवल कानूनी विवाद था। 68 एका आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। एका आंदोलन का प्रारंभ कब किया गया था, किसके द्वारा? एका आंदोलन प्रारंभ किया गया था उत्तर प्रदेश के हरदोई, बाराबंकी और अन्य स्थानों के किसानों के द्वारा, डी ऑप्शन। अगर बात करें तो एका आंदोलन 1921-22 के बीच प्रारंभ हुआ। उत्तर प्रदेश के हरदोई, बहराइच, सीतापुर आदि जिलों में किसानों के द्वारा प्रारंभ किया गया था। इस आंदोलन का मुख्य मुद्दा निर्धारित लगान से 50% जो है अधिक लगान वसूलना था। इस आंदोलन का नेतृत्व पिछड़ी जाति के मदारी पासी ने किया था। 69 है, सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है। बंगाल नील विद्रोह कब हुआ था? बंगाल नील विद्रोह जो है आ, याद रखिएगा, अगर बात करें तो बंगाल नील विद्रोह अठारह से 60 के बीच हुआ था, अठारह सौ उनसठ साठ, अठारह सौ उनसठ साठ। रंपा विद्रोह, रंपा विद्रोह हुआ था अठारह सौ उनासी अस्सी के बीच। पाबना किसान विद्रोह जो हुआ था अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के बीच, और जयंतिया विद्रोह 1860 से तिरसठ के बीच, बी ऑप्शन।
बंगाल नील विद्रोह का संबंध अठारह सौ उनसठ से 60, पाबना किसान विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के बीच, रंपा विद्रोह अठारह सौ उनासी से अस्सी के बीच, जयंतिया विद्रोह 1860 से तिरसठ के बीच। सेवेंटी है 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? 1921 का मोपला विद्रोह हुआ था मालाबार में। बताइए कहाँ हुआ था? केरल में। केरल में, मालाबार में, कश्मीर में, कहां पर? 1921 का मोपला विद्रोह हुआ था केरल में। मोपला विद्रोह केरल, केरल के मालाबार क्षेत्र में 1921 में हुआ था। यहां पर काश्तकार अधिकतर बटाईदार मुसलमान थे तथा जमींदार अधिकतर हिंदू थे। आंदोलन जमींदारों के शोषण के खिलाफ था। 1921 का मोपला विद्रोह हुआ था। 1921 का मोपला विद्रोह कब हुआ था? सॉरी, कब हुआ था? 1921 में, और कहां पर? मालाबार में। दक्षिणी मालाबार के मुसलमान पट्टेदारों और खेतीहरों को मोपला कहते थे। यहाँ जमींदार हिंदुओं की ऊंची जातियां नमुंदरी तथा नायर जातियों से थे। 1921 के मोपला विद्रोह के दो कारण थे। पहला, जमींदारों का अत्याचार, दूसरा, अंग्रेजी सरकार के खिलाफत विरोधी नीतियां। 72 सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है। सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है तो मिलान करते हैं। बैरकपुर विद्रोह का जो संबंध है याद रखिएगा नवंबर 1824 से है। बरहामपुर विद्रोह, बरहामपुर विद्रोह का जो संबंध है बताइए फरवरी अठारह सौ सत्तावन, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन, बेलोर विद्रोह जुलाई 1806। सही ऑप्शन जो है ये, ए मतलब कि ए में सही मिलान दिया गया है। बैरकपुर में विद्रोह नवंबर 1824 में हुआ। बहरामपुर का विद्रोह फरवरी अठारह सौ सत्तावन में, संथालों का विद्रोह सिद्धो और कान्हू के नेतृत्व में अठारह सौ पचपन छप्पन में, 1806 में सैनिकों ने अपने सामाजिक तथा धार्मिक रीति रिवाजों में हस्तक्षेप करने के कारण बेलोर में विद्रोह कर मैसूर के राजा का झंडा जो है फहरा दिया था। 73 सूची वन सूची टू के साथ मिलान कीजिए। सूची वन सूची टू के साथ मिलान कीजिए, बताइए सही मिलान क्या है। तो देखिए अगर बात करें तो अहोम, अहोम का जो संबंध है उन्नीस, सॉरी अठारह सौ अट्ठाईस से, अहोम विद्रोह 1828 में हुआ था। कोल विद्रोह 1831 से 32 के बीच हुआ था। संथाल विद्रोह 1855 से छप्पन, अठारह सौ पचपन से छप्पन और मोपला 1921 में। सही ऑप्शन है ऑप्शन ए। दोबारा से इसको रिवाइज कर लेंगे ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए।
अहोम विद्रोह 1828 में हुआ था, कोल 1831 से 32 के बीच, संथाल 1855 से 56, मोपला 1921 में। 74 है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो सी एंड डी, सी यानी कोली विद्रोह गुजरात और डी जो है चुआर विद्रोह मध्य प्रदेश, जो कि सही सुमेलित नहीं है, सी और डी। मोपला विद्रोह 1921 के केरल के मालाबार क्षेत्र में मोपलाओं के द्वारा किया गया था। यह विद्रोह अंग्रेज हुकूमत के खिलाफ था। महात्मा गांधी, शौकत अली, मौलाना अबुल कलाम आजाद जैसे नेताओं ने सहयोग इस आंदोलन को प्राप्त था। इस आंदोलन में अपना सहयोग दिया। कूका विद्रोह का आरंभिक स्वरूप धार्मिक था, बाद में यह राजनीतिक विद्रोह के रूप में जो है चेंज हो गया। इस विद्रोह की शुरुआत पंजाब में 1840 के दशक में भगत जवाहर मल के द्वारा की गई थी। इन्हें सियाब साहब के, सियान साहब के नाम से भी जाना जाता था। राम सिंह के समय में यह आंदोलन जोर पकड़ा, लेकिन अंग्रेजों ने अठारह सौ बहत्तर में इन्हें गिरफ्तार करके रंगून निर्वासित कर दिया। कोली विद्रोह अठा अगर बात करें तो कोली विद्रोह सत्रह सौ चौरासी से सत्रह सौ पचासी के बीच महाराष्ट्र में हुआ। अंग्रेजी शासन के विरुद्ध चुआरों का विद्रोह मतलब कि सत्रह सौ अड़सठ में हुआ। मिदनापुर जो कि पश्चिम बंगाल का हिस्सा है, यानी पश्चिम बंगाल में है, मिदनापुर जिले की आदिम जाति के चुआर लोगों ने भूमिकर और अकाल के कारण उत्पन्न आर्थिक संकट से प्रभावित होकर यह विद्रोह किया। 75 अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों के द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी। अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों के द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी। कहां पर? तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में। ऑप्शन ए। भीलों की आदिम जाति पश्चिमी तट के खानदेश क्षेत्र में निवास करती थी। 1818 से 31 के दौरान इन लोगों ने अपने नए स्वामी अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था। यह विद्रोह महाराष्ट्र और कुछ मध्य प्रदेश के क्षेत्र में विस्तारित था। इनके अतिरिक्त 19वीं और 20वीं शताब्दी में राजस्थान में भी भील विद्रोह हुए थे। निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? तो नायक का संबंध ताना भगत से दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। मुंडा विद्रोह का प्रारंभ अठारह सौ निन्यानवे से 1900 के बीच रांची के दक्षिणी क्षेत्र में हुआ। इस विद्रोह का नेता बिरसा मुंडा था। संताल, जो संथाल विद्रोह था अठारह सौ पचपन छप्पन में आरंभ हुआ। इस विद्रोह के नेता सिद्धो और कान्हू थे। अहोम विद्रोह अठारह सौ अट्ठाईस में हुआ। इसके नेता गोमधर कुंवर थे। ताना भगत आंदोलन का प्रारंभ उरांव आदिवासियों के बीच 1914 में छोटा नागपुर में हुआ। इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता जतरा भगत, बलराम भगत और देवमेनिया भगत आदि थे।
सतहत्तर, ताना भगत आंदोलन जत्रा उरांव ने किस वर्ष प्रारंभ किया था? ताना भगत आंदोलन जत्रा उरांव ने किस वर्ष प्रारंभ किया था? तो 1914। 78 है, 19वीं सदी के कृषक विद्रोहों को उनसे संबंध क्षेत्रों के साथ सुमेलित कीजिए। 19वीं सदी के कृषक विद्रोहों को उनसे संबंध क्षेत्रों के साथ सुमेलित कीजिए, तो सही जवाब हो जाएगा सुमेलित कीजिए। कुक्की विद्रोह का जो संबंध है, कुक्की विद्रोह मणिपुर एवं त्रिपुरा में, कुक्का विद्रोह पंजाब में, कुक्की मणिपुर एवं त्रिपुरा, कुक्का पंजाब में। पाबना कृषक विद्रोह बताइए, पाबना कृषक विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के बीच हुआ था, बंगाल में हुआ था। और बिरसा मुंडा विद्रोह बिहार में, यानी सही जो ऑप्शन है डी में दिया गया, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 79 है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें जो ऑप्शन दिया गया डाउटफुल है, इसके बारे में DISCUSS कर लेते हैं। कूका आंदोलन की शुरुआत 1840 के दशक भगत, अगर बात करें तो 1840 के दशक में भगत जवाहर मल के द्वारा की गई थी इस आंदोलन की शुरुआत, और इसका उद्देश्य था सिख धर्म में प्रचलित बुराइयों और अंधविश्वासों को दूर करके धर्म को शुद्ध करना। जबकि कुकी विद्रोह की शुरुआत 1917 में हुई। यह विद्रोह अंग्रेजों के खिलाफ श्रमिक वाहिनी योजना के तहत श्रमिक भर्ती अभियान के विरुद्ध था। यह आंदोलन मार्च 1919 तक चला। 80 नंबर है, भूमिज विद्रोह का नेता कौन था? भूमिज विद्रोह का नेता था गंगा नारायण। 1832 से 33, 1832-33 के बीच मानभूम क्षेत्र में गंगा नारायण के नेतृत्व में भूमिज विद्रोह हुआ था। तेभागा आंदोलन तेभागा आंदोलन 1946 में बंगाल में आरंभ हुआ। तेभागा आंदोलन 1946 में बंगाल में आरंभ हुआ किसान सभा के नेतृत्व में, बी ऑप्शन, किसान सभा के नेतृत्व में। तेभागा आंदोलन बंगाल का प्रसिद्ध किसान आंदोलन था, जिसके तहत किसानों ने जो है फ्लाइड कमीशन के सिफारिश के अनुरूप लगान की दर को एक बटा तीन करने के लिए संघर्ष प्रारंभ किया था। किसान सभा के नेतृत्व में लड़ा गया यह आंदोलन जोतदारों के विरुद्ध बटाईदारों का आंदोलन था। इस आंदोलन के महत्वपूर्ण कृषक नेता कंपा राम सिंह एवं भुवन सिंह थे। महात्मा गांधी और उनके विचारों से प्रभावित होने वाले प्रथम आदिवासी नेता थे। महात्मा गांधी और उनके विचारों से प्रभावित होने वाले प्रथम आदिवासी नेता कौन थे? तो जोड़ानांग। जोड़ानांग याद रखिएगा, बी ऑप्शन। महात्मा गांधी और उनके विचारधारा से प्रभावित होने वाले पहले जनजाति नेता जदोनांग या जोड़ानांग थे। वे मणिपुर के नागा जनजाति के अग्रणी स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्होंने रानी गैडिनलियू सहित रानी गॉडिनलियू सहित अपने विश्वास पात्र अनुयायियों की सहायता से सामाजिक और धार्मिक सुधार के कार्य जो है प्रारंभ किए। महात्मा गांधी की प्रेरणा से स्वतंत्रता आंदोलन में ये शामिल हो गए। 83 इनमें से वह प्रथम नेता कौन था जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया?
इनमें से वह प्रथम नेता कौन था जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया? तो एन एम लोखंडे। नारायण मेघाजी लोखंडे भारत में श्रम आंदोलन के अग्रदूत माने जाते हैं। उन्होंने न केवल 19वीं शताब्दी में कपड़ा मिल में काम करने वाले कामगारों की परिस्थितियों में सुधार के लिए प्रयास किया, बल्कि जाति और सांप्रदायिक मुद्दों पर साहसी पहल के लिए भी उन्हें याद किया जाता है। भारत सरकार ने 2005 में उनकी तस्वीर के साथ एक टिकट, डाक टिकट जारी किया था। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में आधुनिक भारत में शिक्षा का जो विकास है, किस तरह से विकास हुआ, इसके बारे में DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहें। आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप लोग ज्वाइन कीजिए और प्लीज सपोर्ट कीजिए। Thank you.